नमस्कार मैं हूँ रीना और आप देख रहे हैं विंद भारत वाड एक निपनिया सी यल रावत साब हमारे साथ मौजूद हैं इनकी वाइप यहां से निर्दली प्रत्यासी थी इन्होंने भारती जनता पार्टी से टिकेट मांगा था टिकेट ना मिलने पर इन्होंने निर्दली चुनाव लड़ा था कितने वोट से आपकी जीत हुई है 349 वोट से इसके पहले भी आप पार्थी जनता पार्टी से क्या आपने टिकेट मांगा थे इसके पहले भी आप पार्षद दुआ करते थे जी जी पहले भी मैं टिकेट मांगा था दूसरी बार भी मैं टिकेट मांगा थो हमारी टिकेट पार्थी जनता पार्टी दौरा का अब आपकी पार्शद नहें आप ये तो तैं हो गए आज से थोड़ी देर में आपको प्रमाणपत्वे मिल जाएगा आपके वार्ड को काफी पिछड़ा वार्ड कहा जा सकता है आपके वार्ड में बहुत सारी समस्या हैं तो किस तरीके से आप उन समस्यां को दूर करेंगे क्या है आपके दिमाग में प्लानिंग मेरे प्लानिंग ये है कि सबसे पहले मैं जहां से बाड का विकास होता है वो यह माईसी होती है सबसे पहले जो भी हो माईसी में जाएंगे और माईसी के माध्यम से जो प्रस्ता हो हम अपने बाड के लिए लाएंगे और उसके माध् जिसकी बनेगी, मैं उसके साथ जाएंगे, आप अपने छेतर में भी कास करेंगे, पहला काम क्या करने जा रहे हैं अपने छेतर के लिए, पहले तो मैं अपने स्वास्त का, फिर अपने स्वास्त के साथ, अपने जो छोटे-छोटे कारे हैं, जैसे नली यहां है, बानी का नि नाली की समस्या, पानी की समस्या हमारे इलाके में बहुत जादा है, सबसे पिछड़े वार्डों में से हमारा वार्ड आता है, वार्ड एक निपनिया का, मैं पहले उनी चीजों को दुरूस करने की कोशिस करूँगा, जो आम आदमी के लिए जरूरी है, कुछ इस तरीके से क कहना था, C.L. रावत जी का, हलाकि इनकी पत्नी यहां से चुनाओ जीती है,